नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं पासपोर्ट से रिलेटेड। अब आप बोलोगे भाई पासपोर्ट का तो हमें पता ही है क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, नॉर्मल लगते हैं, लेकिन मैं और कुछ डॉक्यूमेंट वो बताने वाला हूं जो आज तक आपने नहीं तो सुना है, नहीं कहीं देखा होगा। और नॉर्मली चार डॉक्यूमेंट मांगते हैं, Aadhaar card, ration card, voter ID या फिर दसवीं की मार्कशीट, बस ये नॉर्मल से होते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर ये डॉक्यूमेंट कई बार नहीं होते हैं और अगर डॉक्यूमेंट आपके पास होते हैं तो भी वो काम आ सकते हैं। दस डॉक्यूमेंट आपको मैं बताऊँगा। अगर आप नाबालिग का पासपोर्ट बनवा रहे हैं, किसी का भी, आप खुद नाबालिग हैं या आप अपने बच्चे का पासपोर्ट बनवा रहे हैं, तो आपको छः से सात डॉक्यूमेंट मैं ऐसे बताऊंगा कि जिनके आधार पे आप उनका पासपोर्ट बनवा सकते हैं। डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें भाई, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो कर लें। चलिए शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, विदेश इंडिया से बाहर जाने के लिए आपको पासपोर्ट की रिक्वायर होती है। बिना पासपोर्ट के आप इंडिया से बाहर नहीं जा सकते। हाँ, प्लेन में अगर बैठना हो तो दिल्ली से बॉम्बे, कलकत्ता, कहीं पर भी आप आधार कार्ड, राशन कार्ड की कॉपी या फिर वोटर आईडी की कॉपी भी लेके आप घूम सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसी प्लेन से आप अगर देश से बाहर निकल रहे हो तो आपको एक पासपोर्ट, नेशनल आईडी की ज़रूरत होती है। और नेशनल आईडी सिर्फ और सिर्फ पासपोर्ट है, पासपोर्ट के अलावा कोई नेशनल आईडी नहीं होती है। इंटरनेशनल आईडी की अगर हम बात करें तो, तो इसमें अगर आप पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो आपके पास क्या डॉक्यूमेंट हैं और क्या नहीं है, दस डॉक्यूमेंट में बताऊंगा। शायद आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा, आपने मिनिमम चार डॉक्यूमेंट के बारे में सुना होगा। अगर बच्चे के अगर आप नाबालिग के बनाना चाहते हैं तो उसके भी बारे में हम बात करेंगे। और सात आठ डॉक्यूमेंट में से कोई भी अगर तीन या चार डॉक्यूमेंट है तो आपका पासपोर्ट इजीली बन जाता है। आगे पासपोर्ट का चार्ज वगैरह पूरी डिटेल से हम बात करेंगे, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, मैं बता दूं साथियों, किसी भी आप अगर पासपोर्ट बनाना चाहते हैं, अगर आप बालिग हैं, अठारह साल से ऊपर हैं, तो कम से कम पंद्रह डॉक्यूमेंट मैं आपको ऐसे बताऊंगा, इनमें से कोई भी आपके पास हो सकता, हो सकता है। किसी भी रजिस्टर्ड बैंक का पासबुक, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो सरकारी हो, या फिर रीजनल हो, या फिर रूरल एफ रूरल बैंक हो सकता है, यानी जो छोटे बैंक होते हैं, स्थानीय बैंक, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। किसी भी बैंक की पासबुक आपके पास हो सकती है। भारतीय वोटर आईडी, वोटर आईडी का मतलब समझ सकते हैं आप, जो वोट लगते हैं, एक आधार कार्ड से भी हो सकता है। अगर चार नंबर बात करें, जिस घर में आप रह रहे हैं उसका बिजली का बिल अगर आपके पास है तो वो भी एविडेंस में काम आ सकता है। पाँच नंबर पे बात करें, अगर आप किराए के मकान में रहते हैं तो आपके पास रेंट एग्रीमेंट होना चाहिए, रेंट एग्रीमेंट भी आपके इस एविडेंस में काम आ जाएगा। छः नंबर पे बात करें, भारतीय ड्राइविंग लाइसेंस, अगर आपके पास लाइसेंस है तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पैन कार्ड भी है तो वो भी मान्य होगा। पॉलिसी बॉन्ड, एलआईसी वगैरह बॉन्ड होते हैं आपके पास, तो वो भी इसमें एविडेंस का काम करता है। इनकम टैक्स आपके पास अगर असेसमेंट ऑर्डर है तो वो उसकी कॉपी आप इसमें साथ में ओरिजिनल लगा सकते हैं। परिवार के किसी भी सदस्य का अगर पासपोर्ट है तो वो भी कॉपी इसमें साथ में ऐड कर सकते हैं। आपका ब्लड रिलेशन उनके साथ में होना चाहिए, उस पासपोर्ट में आप उनका नाम आना चाहिए, कहीं ना कहीं आपका फादर मदर जो भी है उनका नाम ऐड होना चाहिए। जिस कंपनी में काम कर रहे हैं वहाँ का लेटर हेड भी इसमें हो सकता है।
स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, अगर आप किसी स्कूल में रहते हैं तो उसका लिविंग सर्टिफिकेट आप को स्कूल की तरफ से बनवा के अटेस्टेड करवा के अटेस्टेड करवा के वो भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। गैस कनेक्शन का अगर आपके पास है घर में तो वो भी इसमें अप्लाई हो सकता है। अगर निगम की तरफ से जन्म प्रमाण पत्र एक होता है, आपको पता है सबके पास, वो भी अगर आपके पास है तो चल जाएगा। पंद्रह नंबर पॉइंट है लैंडलाइन या पोस्ट पेड मोबाइल बिल। जी हाँ, ये अगर आप मोबाइल बिल भी आपके पास है तो ये पंद्रह डॉक्यूमेंट्स में से कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास हैं तो आपका पासपोर्ट बन सकता है। हालांकि ये अलग बात होती है कि कुछ अधिकारी बोलते हैं ये नहीं लाओ, ये नहीं चलेगा, हमारे यहाँ वो नहीं चलेगा, वो उनकी निजी प्रॉब्लम पे समस्या क्रिएट आपके साथ कर सकता है। बाकी ये डॉक्यूमेंट चल जाते हैं, क्योंकि ये अगर देखा जाए तो डॉक्यूमेंट कहीं ना कहीं आपके इनडायरेक्टली ये गवर्नमेंट रजिस्टर्ड या फिर अपूर्व डॉक्यूमेंट होते हैं इनडायरेक्टली, इसलिए ये डॉक्यूमेंट मान्य होते हैं। वहीं अगर आप नाबालिग का पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं जो 18 साल से छोटा है तो उनके साथ आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आप जान लीजिए। नाबालिग हैं तो उनके माता पिता की साइन की हुई पासपोर्ट की फोटोकॉपी होनी जरूरी है, यानी दोनों माता मदर एंड फादर जो पासपोर्ट की कॉपी होती है दोनों के सिग्नेचर की हुई ये कॉपी होनी चाहिए। नाबालिग शख्स अगर है तो दसवीं की मार्कशीट है तो वो भी इसमें ऐड कर दीजिए। उसका बैंक में अगर अकाउंट है तो फोटोकॉपी आप लगा सकते हैं। नगर निगम की तरफ से जन्म प्रमाण पत्र भी आप इसमें लगा सकते हैं चार नंबर पे। छह नंबर पे बात करें ऐसी बॉन्ड पॉलिसी जिसमें पॉलिसी लेने वाले की डेट डेट ऑफ बर्थ लिखी गई हो, यानी उसका जन्म प्रमाण, जन्म डेट उसमें लिखी हो बॉन्ड में, वो भी चल जाएगी। उसका आधार कार्ड आजकल सबको पास होता है तो वो भी इसमें चल जाएगा। उसका पैन कार्ड, जी हाँ पैन कार्ड अगर है तो वो भी चल जाएगा इसमें। नाबालिग शख्स के स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट अगर बच्चा पढ़ता है तो वो भी इसमें लिविंग सर्टिफिकेट चल जाएगा। नाबालिग शख्स के माता पिता के नाम का करंट प्रूफ, यानी नो इसमें प्रूफ है, करंट प्रूफ माता पिता का इंपॉर्टेंट है। उनका पासपोर्ट की कॉपी फादर एंड मदर की साथ में लगेगी, क्योंकि फादर का पासपोर्ट होगा तभी तो बच्चे का बनवाएगा, वरना खुद का ही नहीं है तो बच्चे का बनवाने का मुझे नहीं लगता नाबालिग बच्चे का कोई मतलब निकलता है, क्योंकि बच्चा तो उनके साथ ही जाने वाला है। तो ये डॉक्यूमेंट अगर आपके पास हैं तो आपका पासपोर्ट बन सकता है। बड़े जो नाबालिग हैं उनका पाँच साल का पासपोर्ट बनता है, जो अठारह साल से ऊपर है उनका अठारह दस साल का पासपोर्ट बन सकता है। बाकी फीस आपको पता है इंडिया में पंद्रह सौ रुपये मिनिमम फीस है। पासपोर्ट के प्रकार वगैरह वो अलग से वीडियो हम डालेंगे, उसमें डिटेल से और जानकारी हम देते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।